जो पहल और से रिख तका डाइड ऑप्र इसका ओप्सन होगा तो ने ने कोजिन पर देख रहें आप Κा की ब्राइम मिनिस्टर केनोथ राइड रफ्सूड ऑवर हीज मिनिस्टरी एल कोलिक्स फॉर capabilities अब यहां पर राइड जो रफसूट लेखा हो इसका मतलब क्या होगा यहां पीडियम फ्रेजर में ठीक है तो यहां इसका मतलब जो होगा ऊपर मैं कर देता हूं ताकि क्लियर दिखे तो राइड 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 रफसूट का मतलब होगा भी हाइड विद कहले का मतलब है क Bearing ठीक है है चलो यहां तो हो गया चुकि यहां पर देख रहे हो यहां पर यहां पर नेगेटिव संदेंस तो नेगेटिव वढ़ी आपको आते हैं तो यहां पर राइफ दॉट का जो होगा एडियम होगा करेक्ट चलिया नेस जो कोशन यहां पर देख रहे हैं इस का मिलें क्या होगा यहां पर देखिए यह ही वाज डाउन इन दमाउथ ठीख वाज़ों दंद माउथ का मतलब क्या होगा इसका मतलब जो होगा आपका यहां पे एडि ग्रिसट ठीट down in the mouth का मत्तब होगा very depressed B नमर यहां पर option होगा इसका तो he was very depressed as he was defeated in the election वो इसलिए depressed था क्योंकि वो election में हार चुका था मैं इसकी हार गया था चलिए नेस्ट जो कोशन यहां पर देख रहे हैं next question they say join the army to drink life to the lease to drink life to the lease का मतलब यहां पर idiom जो होगा वो होगा यहां पर आपका to have a life full of adventures अब आप आर्मी में जाते तो यहां पर बहुत सारे adventures आपको देखने को बनते हैं जैसे कि आप कभी ऐसा सुच्छन आता जहां पर adventures का मतलब तर सासी से भरा प्रकर्म शीलगों चीज आपको मिलेंगे मिलेंगे क्या कि आपको अब आर्मी के आप एक फोजी एक से लेंख के एक अधिकारी हैं या फिराप soldier है निए तो वहां पर आप कभी भी यूद्ध हो सकता है वहां पर बहुत सारी चीज़ होते हैं सीन क्रेट होते हैं यहां पर यह चीज़ हो गया अब आगे बढ़ते हैं क्वाइब क्या होगा हो दाकार इंद बैक कार्ड इस प्रोविंग तुब यह वाइट एलिफांट ठीक है रखार बैक आपना इस जो घट यह और दिखावा भड़ा है है यह जोगत कुछ आप एक सिफी तो किमति और महंगा और दिखावा भरा है ठीक है जो कि यूजलेस है और दिखावा भरा है तो यहां पर यह वाइटलिफमेंट का मतलब होता है पोस्ट पॉस्ट पॉस्ट पॉण्ड या अस्था की दिश्ट को कहते है है तो मीटिंग के सेंज में हमें साथ पॉट आफ होता है मिस्की पॉस्ट पॉण्ड के सेंज में होता है चलिए नेस्ट कोशन के और बढ़तेए दारूल्स ओफ द्र डिल आर सेट फॉथ इन दे ब्रॉजर अब यहां पर क्या होगा सेट पॉर्ड का मतलब सेट वर्ड का मतल जाते हैं किसी चीज़े के पता करने के लिए चाले के इसके बताया गिए पिसी निधू ही आफ हुआ से क्ई जाते हैं रॉक्ट कि आफ करे प्लोग मतब करे वा ही सेaráगा टेर शाओकर टारी से पुर्खश्ड हुल स्मुमत खरिदा है बहुत ही सस्ते में खरिदा ठीक इसका मतलब यह होगा आगे बढ़ते नेश्ट कॉश्शन राजू है गिवन अप दूइंग एक्सरसाइज आफर सर्जरी गिवन अप मतलब क्या होगा गीव अप जिसको कहते पास्ट में तो यहां पर पास्ट की बात होगी तो य एक का मतलब होता है थ्याग देना चोड़ देना यह देना चीत इसका मतलब होगा कम अप मतलब होगी थिच्ट व्रों ठीक करने श् nutzen में क्या कि झार्म तॉन क्या घजिंग चयर्मन ट्राइस पॉइंट इस wouldn't listen to get his point across का मतब होगा make them understand the chairman उनको क्या कर रहे थे सम्झाने की कोसिस कर रहे थे बट मेंबर्स उनकी बात को धिहान से नहीं सुन रहे थे ठीक है हो गया है यहाँ पर 10 question अब आगे बढ़ते हैं next question पर असोग है ओल फेर वेदर फ्रेंट्स का मतलब की फेर वेदर फ्रेंट्स इसका मतब होता है कि ऐसा दोस्ट वेकि आपको अच्छे समय में आपकी साथ होता है और बुरे वक्त में आपको साथ छोड़ कर भाग जाता है ठीक है फ्रेंट्स का मतलब होता है छोड़ देना बुरे वक्त में छोड़ देना ठीक है चलिए अब आगे बढ़ते हैं next question पर कि क्या होगा next question में since the company has lost a good day of time and money you will have to make good loss to make good loss का मतलब यहां पर जो होगा उसका मतलब क्या होगा तो यहां पर इसका मतलब जो होगा वो होगा compensate for the loss ठीक to make good loss का मतलब होगा compensate for loss ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं next question पर the possession of Jerusalem is a bone of contention between Israel and Palestine अब यहां पर a bone of contention का मतलब क्या होगा तो यहां पर जो a bone of contention का मतलब तो is subject to dispute एक विसे जो कि जगरा का बना हुआ एक subject है एक विसे जो कि जगरा या विवात का बना हुआ ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं my friend turned a deep ear to my tail of loss and defuse to help me turn a deep ear का मतलब क्या होगा turn a deep ear का मतलब होगा no heat मतलब ध्यान ना देना ठीक है turn a deep ear का मतलब की कान है उसको turn के लिए घुमाले में इसके बात को धियान नहीं देना आगे बढ़ते हैं कि next question पर लेना वाज ओवर हेल एंड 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 इयर्स इन लव विथ देमेट्रिस एक व्यक्ति का नाम है ठीक है तो हिलना की बात को रही हाँ पर कि हलना वाज ओवर हीड एंड एंड एक हीड एंड एंड एंस ओपर हीड एनियर्स का मतलब होगा यहां पे completely तीक चलिया आगे बड़ते हैं कि गोपी वाक्स बाई फिट अनay जटर्स फिट इन श्टर्स को मतलब होता है की फिर्ट मतला पैल स्टैंड मतला खरा होना यहां से एक और ट्रिक समझ सकते हैं मिंस की टूबी इंडिपेंड़न अपने पर अपन जीवने आपन करना खुद पर ठीक है निर्भष होना चलिए इसका मतलब होगा कहने काफी हत्ता कभ मिलंसार की भावना मिलंसार की भावना को दिखाया वाला खावना को political parties at present playing to the gallery playing to the calorie का मत्तब होगा up is in the masses means ki masses का मत्तब में होता है जन्ता तो जन्ता को क्या जा रहा है उसके साथ सांथ क्राइब कोशिस की जा रही पॉल्टिकल पाथी जब भी होती है तो कोशिस करते कि जन्ता को सांथ को अपने मतलब निकालना या फिर वैसे भी पॉल्टिकल पाथी आप लोग को बारे पता हो कैसे होते लोग ठीक है अपना उलूशिफ सीदा करते हैं अपिसिंदे मॉस्स चली हिच कोल्ड और सॉरी हिस ब्लॉट राइन कोल वें हिए अंकल अब ब्लॉट कैन कोल ब्लॉट जो हो गया राइन कोल्ट कोल मतलब थंडा पर क्या मिंस कि क्या वृट यहां वह काफी हद तक डर गया था चली अश्च जो कॉश्छन है इस तो सिंपल एद इवन आ मैं इन यहां ब्लॉट मैं इन इन दे श्रीट का मतब्डि को श्रेट है जिसमें अन खराय तो उसके मतलब जो डिदियम होता है इस का मतलब होता कि एडिनरी परशन प्रिनरी के पस्राइब ना मतब की एक साथन वैक्ति की बात फोर हो रही थी यहां ठीक है ठली नेक्ट कोशन है कि वैंगी वन टूग इंसरेंस पॉर हिस का दा एजन्स सेड फीह हाद लेग तो अस्टान अब हैं अलेग तो स्तेंड आप होगा यहां पर इं not have much hope for getting it केले का मतब अब जो आप इंस्रेंस क्लेम की बात की गई है उसके लिए इंस्रेंस क्लेम क्या गया है उमीद कमें कि उसके क्लेम को मिले ठीक है उसके क्लेम का कंपेंसेशन मिले चलिए दची दधीव पास्ट इंसेल्फ और अज़ टिकेट एग्जामिनर पास्ट हिमसेल्फ का मतब यहां पर होगा डिसकाइज इसकाइज इंसेल्फ अपले आपको छुपा ना ठीक है चोरत आपने आपको छीपा था की ऐज़के टेकेट एग्जामिनर कि वह एक टिकट एग्जामनेर बलकि वह एक थीफ है ठीक चलिए नेस्ट को बढ़ते है 24 पे 24 में क्या अब ब्रेव सोल्जर विल नेबर सो दा वाइट वेदर इन दा फेस अफ इस एनमी अब ब्रेव कोई सोल्जर होगा और एनमी के सामने कभी भी सो दा वाइट फेदर दि कभी भी दुस्मनों के सामने कारता नहीं दिखाते हैं चलिए नेस्ट जो कोशन है तब पूर मैं मूवड फ्रॉम पीलर टुपोस्ट टुगेट मनी अब एक गरीब बैकती है वह पूरी कोशिस कर रहा है पूरे अपने आपको कोशिस कर रहा है बेस्ट करने के लिए कि उस से पैसा मिले तो फॉम पिलर टुपोस्ट का मतलब था त्राय हिज बेस्ट ठीक आयो 26 पे देख्टे 26 में गया होगा यू आपको बेक्ट फूल इन हैंलिंग असेंसितिव मैटर्स रादर रादर रान पूटिंग दकार्ट बिफोर दकार्ट का मतलब यहां पे होगा तैकल बेस्ट बेस्ट पूटिंग देख्ट बिफोर दाहर्स अब भाई पूटिंग देकार्ट अब गुरा के पीछे काट होता है लोगा अप गोरा के आगे आप काट को रोग दो ये तो हो गया उल्टा तरीकल इसका मतलब ऐसे वी आप इसको ट्रीकी से समझ सकते ट्रिक से का मतलब इन अनएमेसली का मतलब होता है एक मत से एक मत ठीक है या मिल जूलकर करने का मतलब यह विश्जामनेरेशन शुट भी पॉस्पाउन एक्जामनेशन को वहाँ पर पॉसपाउन करने की मांग कि जारे तो तो सभी जो बच्चें वोग चा करेंगे एक मतलब unanimously एक साहमस्त होकर उस चीज़ के लिए एक साथ आवाज उठाएंगा ठीक चलिए नेश्ट कॉशन एक दाख स्कीम एप्यास वर्तलेश्ट आड फेस्ट ब्लस आड फिस्ट ब्लस कमताब क्या होगा the speech he made all Greek to me all Greek का मतलब यहां पर जो होगा 29 में वो होगा incomprehensible incomprehensible का मतलब की all Greek means की incomprehensible कमें तो समझ से बाहर ठीक है चलिए नेस्ट कोश्चन की और बढ़ते हैं कि नेस्ट कोश्चन है ही लुग ब्लैंक ही लुग ब्लैंक वन दिखेंग के मतलब क्या होगा भी लुग ब्लैंक का मतलब वास्ट विदाओर एंड एंवोशन लुग बिल्कुल उचाली मतलब की विदाओर एंडी इमोशन चलिए लेश्ट परते हैं इस कोश्चन की ओ कि कि शीकुन नेवर मेजर आप तुह पैरेंट्स एक्सपेक्टेशन मेजर अब का मतलब यहां प्योंगा रिज्द लेवल अब पैरेंश के अनुसार वह वहां तक मतलब जितना एक्सपेक्ट पैरेंश ने किया था वहां तक उसने नहीं कर पाया ठीक है माली किसी के बैंश हो सब्सक्राइब तक नहीं पहुंच पाया तो उसको कहते मेजर अब इसकी देशलेवल एक्सपेक्ट से जितना किये थे वह नहीं कर पाया ठीक है चलिए नेस्ट कोर्शन में है कि लिटिल गर्ल्वाज हर फ्लॉलेस प्रफॉर्मेंस अस्टोल देस्टों यहां का मतलब होग सब्सक्राइब कि अपने प्रफॉर्मेंस से सभी लोगो इतना अकर्षित कर लेना इतना मुख्द कर लेना कि वह प्रसंसा की पात्र बन जा तो वह एवरिवर्यवडी प्रेस सभी के प्रसंसा के अब जान प्रसंसा के पात्र बन जाए ठीक है ठीवड़ी अं गुद्याम का मतलब यहां पर वह फ्रंड़े ठीक वच्छांद प्रेस के साथ अगर दोड़ना प्रेंद्ली बहवार करें तो पुलिस तो इसको क्या करेगी तो खुदी भी पता है ठीक है John's offer next question John's offer to help was turned down help was turned down by the police turned on कमतब होगे यहाँ पे refused turn down कमतब होगे diffused चलिए अब next question when the principal was entering the class all my friends quietly disappeared leaving me alone to face the music to face the music कमतलब यहाँ पे यह निगो की music से सामना करना means की यहाँ पे वो to bear the criticism अब जैसी principle की बात हो रहेगी प्रिंस्पल क्लास में निगर करते हैं जितने में में फ्रेंड से चुपके से सिर्फ मुझे चुपके से वहां से भाग जाते हैं अब आप अकेला पर जाओ तो क्रिटिसाइज तो आपका होगा ठीक है कि इसके आपके तो क्लास लग जाने ही बढ़ी आफ़े चलो नेस्ट कोशन है की दा केंडिया टीम टूब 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 कर्केट डार्क छौस चांत मतब जहाब यहाँ पर एक्स पर्ण वीशन अब कğlिया की बाते लोगी के तिम टूब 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 डा फटूब अब टीम एं अगर वह मालिये की सौथ-अफरिका को हराती है इंडिया को हराती है ठीक है प्रफ अफ्रिका गया इंडिया और ऑस्टेलिया ओगया ऐसे टीम को या फिल्ड हाँ या सौथ अफ्रिका ओगे अग्या ऑस्टेलिया न्यूजिलैंड अब ऐसे देश को अगर कंट्रे को हराती है के निया तो भाई अनएक्सपेक्टर भी नोगे कि के निया एक बहुत आपको विन होता है विनर आपके लाते हो ठीक यहां पर इसका मतलब ही होगा चलिए आगे बरता कि having no argument to defend his point the speaker began to beat about the boost to beat about the management की इधर उदर की बात करने लगना जब आप के पास कोई चारा नहों अपने आपको बचाव करने के लिए उस बहस में तो आप क्या करने लगते हो कि beat about the boost की बात करने तो speaking a haphazard banner ठीक है sorry manner speaking haphazard manner बेढ़ेंग तरीके से ठीक है चलिए अब आते हैं कि नेक्स्ट कोशन पर नेक्स्ट कोशन जो होगा देवा ओपर शिक्स मांथ रेंड इन लीव आफ नोटिस ऑफ वैकट बिल्दिंग अब इन लीव आफ का मतलब क्या होगा यहां पे इंडियम तो इंडियम इसका जो हो गया अब आई 39 पर 39 में क्या कि we know that he is the one responsible for the discard but as he well connected all we can do is send him the conventory ठीक है यहां पर जो होगा send him to commentary का मतलब जो होगा यहां पर by caught him ठीक है यहां पर जो होगा by caught him होगा यहां पर note कर लिजेगा आप लोग ठीक है काफ़ important question में से एक है और कई बार एक्जामी यह पूस्ट दिया जाता है तो आगे बढ़ते हैं यहां पर next question पर नेश्ट यहां पर हमारा question होगा कि he takes live once in a once in a blue moon once in a blue moon का मतलब क्या होगा ठीक तो वंस वंस मिल्स की once in a blue moon का मतलब होगा रेरली ठीक है कभी कभार ठीक है क्या होगा कभी कभार होगा अब आगे हम लोग बरेंगे नेस्ट कोशन पर नेक्ष कोशन किया है अपना बेखते हैं यह ने जो कुछन की आओ दाओ दण्यू क्लार्ट वास डिफिकल्ट टास्थ ही रिमेंट कुल एज़कुमर अब यहांपे अब लगद काम दिया गया फिड़ वह रिमेंट है कूल आज कुखुमर खीटा की तरह कि थंड़ा है मिश्की क्या वाज हैपी तो नहीं होगा वाज काउट कोल थंड़ा तो नहीं पर जाएं बले कि नौट नर्वस और इमोशनल ना तो वह नर्वस होगा नहीं इमोशनल होगा उसके लिए चाहिन की बात करते हैं some people don't grease anybody palms on a on any account कुछ लोग ऐसे होते हैं कि कभी भी किसी भी हाल में वो क्या करते हैं ग्रीज नीपार्म एनिवडी पार्म नहीं करते हैं मिस्कि कभी भी किसी भी सुर्थे हाल में घूस नहीं देते हैं ब्राइमिस घूस देना ठीक है चलिए आगे बाते कि I had to pull stream to put up a good song to pull strings to put का मतबब यहां पर होगा यहां पर क्या सानी कि play a song use the instrument play the music ऐसा नहीं होगा बले कि use personal influence होगा use personal influence होगा चलिए next question की बात करते हैं कि you can easily overcome this situation if you keep your head if if you keep your head अब यहां पर क्या होगा you can easily overcome the situation situation की बात हो रही है और overcome चुटगार की बात की तो आपके आप अपने आपको क्या करना होगा keep your head keep your head your head का मतबब होगा remain calm ठीक है remain calm रहना मिसी सांथ रहना चलिए 45 प्याते हैं it is clear that the ideas of both performers ran in the same groove ठीक अब यहां पर क्या होगा ran in the same groove का मतबगा moved in harmony ठीक है चैलिए अगे बाते हैं नेस्टोशन की अप्लेस एफोर्ड अब वर्ट्स I've used of the green valley below of awards I've used अब आख मिस्की किसी पक्षी के आंखों से देखना मतब क्या and overview सर्चरी निकाहों से देखना ठीक है या थोड़े बहुत नजर से उपरी उपरी तरीके से देख लेले हाँ चलो ठीक है इससे हो गया चली नेस्ट की कोशन के बात करें तो form at once mouth to form at once mouth कर यहां पर जूख होगा मिनिंग वहोगा to get very angry ठीक है to get very angry next question के बात कहते है कि to feel like a fish out of water अब भाई अब फिस को वाटर से निकाल लोगे तो कैसा फिल उसको जल गया तो कहां पर get physically की बात बिलको नहीं होगा ठीक है तो फाइंड वर्क की बात नहीं होगा तो यहां पर नर्वस बेक्डाउन तो भी नहीं होगा यहां पर होगा to suffer financial losses to once one to one once finger कमता होगा to suffer financial losses to add fuel to fire to add fill the fire अब यहां पर यह आग जल रहा है ठीक है अब इसमें आप क्या करोगे फ्यूल डाल दोगे तेल और डाले वह तो क्या होगा आग तो और भरकेगी नहीं तो यहां पर क्यों करेंगी जलाएंगी तुसे क्या होगा तुभी एक्स्टावेंगी तुभी एक्स्टावेंगी खडचे उसका उसलोगा से नबर ओप्शन का अब आते नेस्ट पर स्टेटेस क्यों अंचेंच पोजिशन कई बर एक्जामी पुछा जा चुका बादेश्ट क्यक्त कि और विंद के किसी भी त टरीकर είंवें ऑन्स्ट और दिनॉस्ट इनॉस्ट करने कम तर किसी भी हाल में छाहा त वो श्रूष को करना है तो बस करना है by fair means or fall let's do question है कि at once bake and call at once bake and call का मतलब होगा यहाँ पे to be dominated by someone ठीक है चली next question है कि to explore everyone avenue इसका मतलब जो होगा यहाँ पे to try every opportunity to explore every avenue का मतलब हो to try every opportunity ठीक चली next question क्यों बढ़ते है कि लेटर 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 डेका मतलब और इंपॉर्टेंट और जोएफिल occasion in one's life एक ऐसा दिन एक ऐसा महत्पूर्ण दिन आपकी जीवन में जो कि खुशी से भरा हो और बहुत अब है को एक आप सम्छीं आप वां श्लीब अभाइ सम्छीं की बात की दीए और सिरे मतलब होता है वाजो बाहां जो ताब उसके उदर में पए वाह के अंदर रोब होता है हाथ का जो वातु आप उसमें कभी तेखते हैं कूई का लगश चिटिंग करने के यहां पे जया होगा नहीं की टू एक्ट एडट वंज ओनी सिए ठीक है यहां पर नोट के लिए डिदर चीस्टि टू पर किवें मांद्र फ्रेंड बास इनकात हो जाना में accidentally अचानक मुलाकात हो जाना चलिए नेस्ट कोर्शन के बढ़ते हैं नेस्ट कोर्शन जो है हमारा देन्यूज आप प्रेसिडेंट देथ स्पूर्ड लाइक वाल्ड फायर अब प्रेसिडेंट की देथ हुए तो वह न्यूस क्या होगा स्पीड लाइक विल्ड फायर मतरब की इस प्रिजी आ फ्रेटी से फ्रैटी यह ने था प्रेसिडेंट की देथ हो गहीं एस वह अप्रोट फॉर्लिए बाग को जाकर अब आख ओड़े मना आफ जोग़ाँ हां पे इंपॉसिवल छलिए नेस्ट कोशन है कि as a business as a business my father always maintain that his transaction continued and open book and open book का मतलब होता है खुली किताब की तरह खुली किताब की तरह मतलब क्या कोई विव्यक्ति की बात करते हैं कि खुली किताब की तरह क्या है तो वह straight forward है और honest है ठीक है 66 की बात करते हैं कि the project advance by leap and bounce leap and bounce means कि the project advance वो तेजी से चरव मिसके advance हो रहा है वो तेजी से rapidly by leap and bounce का मतलब है rapidly तेजी से ओप्रोजेक्ट पर काम हो रहा है मिसकी काम जारी है next question की बढ़ते ही 2 he is too fond of her own voice to phone of her own voice अपने voice पर खुद को सौक करना मिसका अपने voice का मिसके अपनी आवाज को खुदी पसंद करना तो वेरी टॉकेटीव पुछ लोगों थे कि बहुत फॉकेटीव बात करने हों बहुत ही दिल चस्मी लेते हैं तो उन्होंग करते हैं to fond to fond of her own voice and इस वीडियो का लाश्ट कोशन है इंडियन प्लीस इस ऑन वोल्ड high-handed in dealing with citizen high-handed दोगा मतब overbearing